इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे RATTANINDIA POWER के बारे में, जिसने कि अपने क्वार्टर वन के नंबर्स को जस्ट अभी डिस्क्लोज कर दिया। तो चलिए देखते हैं इस बार कंपनी के नंबर्स कैसे रहे। तो आज की बीओडी में सिर्फ और सिर्फ क्वार्टर वन को लेकर अनाउंसमेंट हुई है, स्टैंडलोन और consolidated along with the limited review reports. इसके अलावा अनदर कोई भी अनाउंसमेंट हमें आज की बीओडी में देखने को नहीं मिल रही है। तो चलिए देखते हैं RATTANINDIA POWER लिमिटेड के इस बार के कंसोलिडेटेड नंबर्स कैसे रहे। तो सारे फिगर करोड़ में, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर ले, क्योंकि रिजल्ट पब्लिश होते ही आपको दस पंद्रह मिनट में चैनल पे अपडेट मिल जाएगा। तो क्वार्टर वन की अर्निंग से क्वार्टर फोर की अर्निंग से देन थर्ड कॉलम में आपको क्वार्टर वन लास्ट ईयर का देखने को मिलेगा। और अगर आप इस चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप ज्वाइन बटन से मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं। रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस की अगर बात करें तो ईयरली बेसिस पे 847 करोड़ से 931 पे आ गया, क्वार्टरली 913 से 931 पे। तो quarter on quarter plus year on year basis दोनों ही जगह रेवेन्यू बढ़ा है। उसमें आप अदर इनकम ऐड करेंगे तो आएगी टोटल इनकम, जो कि 935 से 1016 पे आ गई, क्वार्टरली 995 से 1016 पे। तो क्वार्टर प्लस ईयरली दोनों ही जगह कंपनी की इनकम बढ़ी है। देन एक्सपेंसेस की बात करें जो कि 1400 करोड़ से 923 पे आ गए, क्वार्टरली 1015 से 923 पे। तो इनकम तो इस बार बढ़ी, उसके बावजूद एक्सपेंसेस हमें काफ़ी हद तक कंट्रोल में देखने को इस बार बिल्कुल मिल रहे हैं। देन डिस्कस करते हैं कि कंपनी को प्रॉफिट या लॉस कितना हुआ। बट अगर एक्सपेंसेस में अगर आप देखेंगे तो कंपनी की जो फाइनेंस कॉस्ट थी वो प्रीवियस दोनों ही क्वार्टर में काफ़ी ज़्यादा थी, जो कि इस बार सिर्फ 120 करोड़ है, जिसकी वजह से इस बार प्रॉफिट काफ़ी कम है as compare to the previous both quarters. Then discuss करते हैं कंपनी को लॉस या प्रॉफिट फॉर द पीरियड कितना हुआ। तो लास्ट ईयर कंपनी को क्वार्टर वन में 549 करोड़ का लॉस था, इस बार 93 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। और क्वार्टर फोर में कंपनी को 10,665 करोड़ के प्रॉफिट थे, वो इस बार 93 करोड़ पे आ गए। तो काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से क्वार्टरली प्रॉफिट गिरे और ईयरली बेसिस पे काफ़ी अच्छे नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। बट अगर आप देखेंगे तो जो क्वार्टर फोर में प्रॉफिट था वन टाइम, वो as an exceptional item add हुआ था 10,635 करोड़ का, जिसकी एडजस्टमेंट के बाद कंपनी का प्रॉफिट काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए थे। वरना पीबीटी की अगर बात करेंगे तो क्वार्टर वन में लास्ट ईयर 535 करोड़ के लॉसेस थे और क्वार्टर फोर में 20 करोड़ के लॉसेस थे, इस बार 93 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो काफ़ी ज़बरदस्त नंबर देखने को मिल रहा है। बट क्वार्टर फोर में जो है एक्सेप्शनल आइटम की एडजस्टमेंट हुई, उसके बाद कंपनी के क्वार्टरली लॉसेस कम हो गए। और सेम रिफ्लेक्शन ईपीएस में नेगेटिव का 1.02 था लास्ट ईयर क्वार्टर वन में, क्योंकि लॉस था, इस बार पॉजिटिव का 0.17 और क्वार्टर फोर में ईपीएस 19 था, वो इस बार 0.17 पे आ गया। तो ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो बिफोर अगर एडजस्टमेंट्स की बात करेंगे तो काफ़ी मैसिव नंबर है क्वार्टर और ईयरली दोनों ही जगह। बट अगर आप after the adjustment of exceptional item देखेंगे तो वहाँ पे कंपनी के नतीजे हमें ख़राब देखने को मिल रहे हैं क्वार्टरली। बट मार्केट का एक पॉजिटिव रिएक्शन बिल्कुल हमें देखने को मिल सकता है, क्योंकि रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं ईयरली बेसिस पे। तो देखते हैं मार्केट क्या रिएक्ट करेगा इस पे। तो आपके पास RATTANINDIA POWER के कितने शेयर्स हैं कमेंट बॉक्स में बिल्कुल बताएं। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।